पे बिल्कुल रिव्यू, User Review लेके आता हूँ मैं आप लोगों के लिए, प्रोडक्ट्स जो भी मैं यूज़ करता हूँ उसका। तो यहाँ पे Zebronics का साउंड बॉम्ब x1 actually में कैसा परफॉर्म कर रहा है, कुछ दिनों से इसे यूज़ कर रहा हूँ, तो सीधी बात यहाँ पे कर लेते हैं। देखिए 3 इन 1 है, यहाँ पे बेसिकली आपको एयरबड्स मिल जाते हैं tws, नीचे की तरफ में स्पीकर मिल जाता है, ऊपर की तरफ में आपको LED Torch मिल जाती है। सबसे पहली चीज़ जो मुझे इसमें अच्छी लगी वो है इसका बैटरी Backup. जिस दिन से मैं इसे यूज़ कर रहा हूँ अभी तक मैंने इसको एक बार भी चार्ज नहीं किया, मतलब फर्स्ट टाइम मैं थोड़ा सा चार्ज किया था, यूज़ किया है। रोज़ रात को मैं इसे 3 से 4 घंटे यूज़ करता हूँ एयरबड को। एक टाइम पे एक ही एयरबड फिलहाल में मैं यूज़ कर रहा हूँ, दो मैं कम यूज़ करता हूँ। तो 4 से 5 घंटे का बैटरी Backup मिल जाता है मुझे 60 से 50% वॉल्यूम पे, 50 से 60 बोलना मतलब। फुल वॉल्यूम में इसकी नहीं कर पाता क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लाउड है। 50 से 60% वॉल्यूम पे काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस मिल जाती है। म्यूजिक की बात करें तो इसका बेस थोड़ा सा हाई साइड पे है, ट्रेबल कम है। कुछ गाने जो इसमें वोकल्स अगर आपको सुनने हैं और उसमें बेस ज़्यादा है ना, तो वोकल्स थोड़े बहुत दब जाते हैं। चौदह सौ रुपये के प्राइस में इस समय ये मिल रहा है। चौदह सौ रुपये के प्राइस के हिसाब से एयरबड्स जो हैं वो सही तरीके से काम करते हैं, टच इसका सही तरीके से काम करता है, टच में वॉल्यूम कंट्रोल का ऑप्शन भी है जो कि मुझे सही लगा। स्पीकर की बात करूं, स्पीकर बहुत ज़्यादा लाउड नहीं है। अगर रात को आपको मतलब मूवी वगैरह देखनी है और थोड़ा सा लाउड साउंड चाहिए फ़ोन से, तो थोड़ा सा फ़ोन से तो लाउड मिल जाएगा, लेकिन भीड़ वाले इलाके में जाओगे तो फिर उसका स्पीकर आउटडोर के हिसाब से उतना ज़्यादा लाउड नहीं है। तो जैसे एक 2-3 वॉट का स्पीकर परफॉर्म करता है ना, उस हिसाब से इसकी साउंड है। तो स्पीकर ठीक है, एक एडेड चीज़ है, 3 इन 1 चीज़ है। टॉर्च बड़ी कमाल की है, टॉर्च काम आई है, रात को मैंने टॉर्च को यूज़ किया है, टॉर्च सही है। बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो प्लास्टिक के बिल्ड में है, नॉर्मल सी बिल्ड क्वालिटी है, बहुत बहुत ये नहीं कह सकती बहुत तगड़ी बिल्ड क्वालिटी है। अब तेरह चौदह सौ रुपये के अंदर इन्होंने तीन तीन चीज़ें दे दी हैं। tws के हिसाब से तो मुझे ये सही लगा, अगर आपको बेस पसंद है। गेमिंग के हिसाब से नहीं है, लो लेटेंसी इसमें नहीं है, तो गेमिंग के हिसाब से ये नहीं है। अब साउंड बम के ना और भी वर्जन आते हैं, तो यहाँ पे एक और चीज़ आपका ध्यान रखनी है कि एक चीज़, एक चीज़ मेरे को इसमें यहाँ पे थोड़ी सी डिफिकल्ट लगती है यार, इसको जो बाहर निकालते हैं ना तो थोड़ा सा, थोड़ा सा कई बार दिक्कत लगता है इसको बाहर निकालने में। अच्छा, ये जो डिज़ाइन है ना, ये मतलब हाफ इन ईयर टाइप है, पूरा इन ईयर तक तो नहीं है, तो फिर भी इसमें बेस अच्छा आता है। बहुत ज़्यादा मतलब डीप बेस तो इसे नहीं कह सकते, लेकिन बेस जो है हैवी आपको थोड़ा सा मिल जाएगा चौदह पंद्रह सौ के ईयरफोन के हिसाब से। अब ये मत सोचना कि तीन चार हज़ार वाले ईयरफोन में जैसा बेस मिलता है उस हिसाब से हैवी मिले, डीप बेस मिलेगा, डीप बेस नहीं मिलेगा, हैवी मिल जाएगा थोड़ा बहुत, लेकिन प्राइस के हिसाब से ईयरफोन्स की क्वालिटी ठीक है। ट्रेबल कम है, इस चीज़ का ध्यान रखना। वोकल्स आपको क्लियर सुनाई देंगे, लेकिन अगर बेस ज़्यादा है सॉन्ग में तो वोकल्स थोड़े बहुत दब जाते हैं। तो एयरफोन के हिसाब से और टॉर्च के हिसाब से मुझे काफ़ी सही चीज़ लगी। स्पीकर के हिसाब से रात के टाइम पे अगर मूवी वगैरह देख रहे हो और लाउड चाहिए थोड़ा सा, तो स्पीकर आपको जो है 17-18 घंटे का Backup दे देगा 50% वॉल्यूम पे। फुल वॉल्यूम करोगे तो आपको आराम से 8 या 9 घंटे का बैटरी Backup मिल जाएगा। तो प्राइस के हिसाब से यार वर्थ है चीज़, प्राइस के हिसाब से मतलब इसमें और कॉन्स निकालने की कुछ है नहीं इसमें स्पेशल कुछ, प्राइस के हिसाब से मुझे ये चीज़ ठीक लगी।
एक चीज़ और मैं बता दूं, इन दोनों चीज़ों को यानी कि स्पीकर और एयरफोन को आप दो अलग अलग फोन पे पेयर कर सकते हो, क्योंकि एयरफोन आपको बाहर निकालना है, इसमें फास्ट पेयरिंग का सपोर्ट नहीं है। एयरफोन बाहर निकालोगे तभी फोन से कनेक्ट होता है। और स्पीकर को कनेक्ट करने के लिए यहाँ पे एक बटन दे रखा है, तो स्पीकर को आप चाहो तो किसी और डिवाइस के साथ भी कनेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे आपको एक लाइट मिलती है स्पीकर के लिए, वॉल्यूम कंट्रोल के बटन यहाँ पे दे रखे हैं, और इस साइड में आपको बैटरी इंडिकेटर मिलता है। अब यहाँ पे देखो दो लाइट जल रही है, चार लाइट के इंडिकेटर है, यानी 50% बैटरी जो है इसमें बची है चार्जिंग केस में। बैक साइड में आपको साउंड बॉम्ब की यहाँ पे ब्रांडिंग मिल जाती है, और थोड़े बहुत स्क्रैच भी इसमें अभी लग चुके हैं, पता नहीं कैमरा में विजिबल है कि नहीं, बट प्राइस के हिसाब से ओवरऑल ये सही चीज़ है। तो अगर आपका तेरह चौदह सौ रुपये का बजट है, हाँ थोड़ा सा बड़ा है, तो अगर आपको 3 इन 1 वाली चीज़ लेनी है, देखने में यूनिक तो लगता है और उस हिसाब से आप कंसिडर करना चाहें तो कर सकते हैं। ऐसी और User Review मैं लेके आता रहता हूँ अपने चैनल पे, तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगली वीडियो में।